हाँ जी दोस्तों से वेक साथ जिनने भी इस अंदोलन देविच शहीद होए ने किसान ओना लही का खंड जोत जड़िया जगाई गई है जमें कि साड़े वीर ने दस्या कि वी तरीक तो लगातार जड़िया जोत जाल रही है ते इना भी ऐसी गालबात कार देया कि क्यों इन कुंडली बॉर्डर पे भी हो गया है हर जगा हम देखा पट ऐसा हमने नहीं देखा तो आपके मन में क्यों आया कि जो यह यहां पे शहीद हुए उनको इस तरह से खंड जोत जला के शरधांजली देनी चाहिए देखिए कोई भी जंग है यह पेट के मुद्दे हैं किसानी मुद्दे हैं इसको लेकर यह सहादत जो इन्होंने लिए बच्चों से लेकर बुजूर्गों से लेकर सबने सहादत दिया है मैं कहना चाहता हूं जंग तो अभी स्टार्टी नहीं हुई है यह तो सिरफ एक ट्रेलर था लेकिन थोड़ी तबियत की वज़े से या कुछ ऐ किसमा दिन है लगातार हम यहां बेखे हैं यह तो सिरफ आपको कम दिखाई दे रहे हैं यहां पे इसके बाद भी 78 किसान और हमारे बीच में नहीं रहे तो यह लगातार है और सरकार अभी भी मानने आज भी देखा आपने मन की बात मोदी साब क्या बोल रहे हैं कि यह भी पूरा का पूरा हर्यान राजस्तान यूपी मध्यपदे जितना किसान वर्ग है और जिनके साथ पिछले छे साल से मोदी जी ने चल किया है कभी नोकरी के नाम पर कभी रोजगार के नाम पर जो कोई भी अपना मुद्दा उठाता उसको विपक्षी कांग्रेश्टी खालिस् पतानी चाहिन से फंडिंग होते हैं इस तरह के आरोप लगा दिये जाते हैं तो यह अब इसे हीटलर का यानि मोदी का अब टायम पूरा हो चुके हैं अब सिरफ बच्चे से लेके युवा और बुजूर्ग सब जान चुके इसकी चाल सब समझ चुके हैं अब इसका ज्या परीवस्ता से लेके पंजाव वाड़े मेरे वीरों की अभी बोरी तक भी निखुली है साइद सामगरी की जो साथ लेके आएदे अभी तो यहां से चल रहा है यह मतलब कितना भी टायम लगजे कोई दिक्कत नहीं है यह लंबा चलेगा जितनी लड़ाई है 1907 में जो नाम करने तो इसी चीज के नाम करके जाएंगे किसानी मुद्व पर पेट के मुद्व पर सदा अड़े रहेंगे जी तो इदर भी हमारे भाई हैं उनसे भी हम बात कर लेते हैं नमस्कार सर पहले आपका नाम नमस्कार मेरा मूनी काल रामना करनाल से तो सर आप बताईए ज आपके चैनल के माद्याम से लोगों को चोटी सी बात सिंपल सी बात जाता हूं अगर आस जो सड़क किसान जो इतने सड़क पर आए वहागर यह सारे कांगरी होते तो आज सेंटर में कांगरी सरकार हो नहीं थी ना कि बीजेपी की सरकार हुए यह तो सिंपल सी बात है लोगों को गुम्रा क्या जा रहा है बीजेपी सरकार दुबारा और इस सरकार का मतलब इतनी करूरती इतना ताना साही आज सक मेरी 27 साल की मर रहा है मैंने भी देख्या मेरे से जो बड़े हमारे बुजरक बैटे वो भी कभी ऐसी सरकार नहीं आई थी कि सरकिसान है जो किसान को बोल रहे हैं फाइदा नहीं चाहिए सिंपल सी बात है लेकिन यह सरकार है ताना साही कुछ नहीं बता है सिर्विशन अपना सारा देश हमबानी और डानी के हाथों बेज दिया है सर यूपी से आने वाले जो है अभी जैसे कि हमारे सुप्रीम कोट ने यह ऐलान कर दिया है कि जब तक चाहें किसान यह अंदोलन शांती पूरवक यह परदर्शन कर सकते हैं पर सरकार है इसका में मक्सद ताना साही है दुबारा से मतलब मैं याद दिनाना चाहता है लोगों को और जाब अखंड जो होता ना यह हमारे इसलिए लगाए से अनरजी मिलती रही सबको एकी बात आ रहा हूं कि यह जो है अगर यह जंग नहीं है यह लड़ाई किसान की नही है और कोई बड़ी बात निया कभी किसानों हर्याना वाला को आतंगवादी बोलता है पंजाब से मारे जो किसान भाई है उनको यह खालिस्तानी बोलता है आप ग्राउंड लेल पर रिपोर्टिंग करते हैं सबसे बड़ा पदन्यवाद करता हूं क्योंकि नैसल मीडिया ब प्रण्द बक्त है उनसे में हाथ जोड़के निवेदिन अगरिया आगे देखे सरकार के पैका में मताइए आपको रोटी किसान देगा यह भी जवी वाले निदेंगे आपको रोटी थैंक्यू सोमाइश ते जिमेंकी साथे वीराने दस्यां कि एजड़ी अखंड जोत है इना नू जेडी ऐ ताकत दिन दी ऐ ते इरे सा नू पुल्ण ने दवेगी इना दिये शहादता जेडिया वो पुल्ण नहीं देढ गिया कि इसलए की जड़ा है ना दा होंसला बणिया रवे ते जेड़े यह ना दे विचे जोश जनून है वो इसे तरह बरकरार रवे इस दो तक एक किसान अंदोलन चालदा रहेगा त्योंड मेनू इजाज़त देओ सशीकाल जी